Hello everyone, today I am presenting class seven subject science chapter nutrition in animals lesson plan, जिसके अंदर आज हमारा टॉपिक है digestion in humans. इससे पहले हमने पार्ट वन कवर किया था, उसमें बहुत सारी बातें कवर की थी अबाउट digestion in humans. आज हम सेकंड पार्ट कवर करेंगे। तो इसके अंदर क्या है कि अगर आपको ये टॉपिक पढ़ाना है, काफ़ी बड़ा टॉपिक है, तो पहले पार्ट में आपने इसका इंट्रो दिया, बेसिक डिटेल्स इसकी थी। अब इस पार्ट में पूरा ये टॉपिक कवर हो जाएगा। तो इसको लेके आप कैसे एक lesson plan बनाएंगे, क्या आपके ऑब्जेक्टिव रहेंगे या कौन सी अप्रोच आप रख सकते हैं या कौन से टीचिंग एड यूज़ कर सकते हैं, इन सब की इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो सबसे पहले जब भी आप एक lesson plan बनाते हैं, पहले सबसे ज़रूरी आती है हमारी ब्लैक बोर्ड एंट्रीज़। उसके लिए एक ब्लैक चार्ट पेपर आप अपनी कॉपी पे पेस्ट करेंगे लाइक दिस, और फिर उसमें वो बेसिक डिटेल्स फिल करेंगे, जैसे subject, topic, sub topic, date, period, duration, class, section, कितने प्रेजेंट है बच्चे, वो सब, यानी कि अटेंडेंस भी साथ साथ यहाँ पे हो जाती है। और ये वो एंट्रीज होती है जब टीचर क्लास के अंदर जाता है तो ब्लैक बोर्ड पे बेसिक डिटेल वो फिल करता है, उसके बाद अपने टॉपिक को इंट्रोड्यूस करता है। तो इनके बाद हमारे आ जाते हैं ऑब्जेक्टिव्स। अब कोई भी काम आप करने जाते हो तो उसके पीछे कोई ना कोई ऑब्जेक्टिव ज़रूर होते हैं। इसी तरीके से अगर कोई टॉपिक आप क्लास में पढ़ा रहे हैं तो उसके पीछे भी आपका कोई ना कोई ऑब्जेक्टिव ज़रूर होता है। तो इस तरीके से हम ऑब्जेक्टिव सेट करके ही क्लास के अंदर जाते हैं। तो ये होते हैं हमारे स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स, और ये कुछ डोमेन्स में लिखे जाते हैं, जैसे नॉलेज को लेके, अंडरस्टैंडिंग को लेके, एप्लीकेशन को लेके ऑब्जेक्टिव्स लिखना। तो जैसे है हमारा नॉलेज को लेके, student will be able to define assimilation and absorption, student will be able to list the parts of alimentary canal. Student understanding में आ जाएगा, student will be able to explain the function of stomach and small intestine. फिर एप्लीकेशन के अंदर आ जाएगा, student will be able to conclude the functions of the food pipe, stomach, small intestine, large intestine in the digestive system. तो ये रहे हमारे ऑब्जेक्टिव्स। ये आप मैक्सिमम फाइव लिख सकते हैं और मिनिमम थ्री ऑब्जेक्टिव लिख सकते हैं अपने lesson plan में। उसके बाद आ जाते हैं टीचिंग एड्स, यानी कि वो मटेरियल जो आपके नॉर्मल टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को और ज़्यादा इंगेजिंग, इफेक्टिव बनाते हो, डेली लाइफ से उसको रिलेट करते हो, ताकि बच्चों का पार्टिसिपेशन क्लास में ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ पाए। तो इसके लिए आप कौन से टीचिंग एड यूज़ करेंगे? अगर ऑनलाइन है तो आप video, power point presentation, Google Meet, ये सब यूज़ कर सकते हो। और अगर ऑफलाइन है तो वहाँ पे आप कोई चार्ट, कोई मॉडल, ये सब यूज़ कर सकते हैं। तो फिर आती है हमारी टेस्टिंग प्रीवियस नॉलेज। अब प्रीवियस नॉलेज को हम टेस्ट कर रहे हैं तो ये क्यों ज़रूरी है?
तो अगर आपको टॉपिक पढ़ाना है तो कहीं ना कहीं उससे पहले देखना होगा कि बच्चों का लेवल कितना है, इस टॉपिक के बारे में वो पहले से कितना जानते हैं, कितनी उनकी अंडरस्टैंडिंग है, ताकि हम उनके प्रीवियस नॉलेज को कनेक्ट करते हुए उन्हें टॉपिक को इंट्रोड्यूस करें, उनके सामने टॉपिक को इंट्रोड्यूस करें। तो इसके लिए हमें उनके प्रीवियस नॉलेज कितनी है इसका पता होना ज़रूरी है। तो सब टीचर टॉपिक को इंट्रोड्यूस करने से पहले बच्चों की प्रीवियस नॉलेज को टेस्ट करते हैं। तो उसके लिए आप अपने lesson plan में एक टेबल बनाएंगे जिसमें होगा serial number, pupil teachers activity में टीचर बच्चों से क्या क्वेश्चन पूछ रहे हैं वो सब आएगा, स्टूडेंट्स एक्सपेक्टेड रिस्पॉन्स में स्टूडेंट क्या आंसर दे रहे हैं वो सब आएगा। और एक्सपेक्टेड यहाँ पे इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि हमें एग्जैक्ट नहीं पता कि बच्चे क्लास के अंदर किसी भी क्वेश्चन का क्या आंसर देंगे। तो फर्स्ट है हमारा in human beings the food is taken in by which part of the body. तो माउथ यहाँ पे आ रहा है, बच्चे इजीली बता सकते हैं कि माउथ की हेल्प से ही हम अपने जो भी फूड है उसको बॉडी के अंदर लेके जाते हैं। सेकंड है हमारा what does the mouth do, तो वो भी बच्चे बता सकते हैं क्योंकि वो डे लाइफ में इसको देखते हैं, जैसे break down the food to make it easier to swallow. फिर है थर्ड हमारा that set of teeth that grows during childhood, मान लीजिए तो ये हुआ हमारा मिल्क टीथ, बच्चे बता देंगे इजीली। आगे जाते तो इस तरीके से आप अपने lesson plan को और ज़्यादा प्रेजेंटेबल बनाने के लिए ऐसे यूज़ ऑफ पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन और जो भी स्लाइड्स हैं उसके ऐसे फोटो लगा सकते हैं। फिर इन्फेंसी, सॉरी चाइल्डहुड नहीं था वहाँ पे था infancy and fall off at the age of six eight years are called, तो बच्चे बता देंगे मिल्क टीथ। फिर फोर्थ क्वेश्चन आएगा what is the total number of teeth in an adult human, तो थर्टी टू टीथ होती है, बच्चे ये भी बता देंगे। फिर आएगा how is food pushed into the stomach. अब इतना प्रोसेस डीपली उन्होंने नहीं पढ़ाया है ऐसा टॉपिक, तो यहाँ पे इनके लिए क्वेश्चन हो जाएगा प्रॉब्लमेटिक और कोई रेस्पॉन्स नहीं आएगा। फिर यहीं से हम अपने टॉपिक को करेंगे इंट्रोड्यूस। फिर आएगा statement of the topic. Today we will discuss the further movement of food after buccal cavity and also we will discuss the function of parts of alimentary canal. तो इसमें हमारा प्रेजेंटेशन पार्ट आता है। इसके बाद जो कि काफ़ी मेन होता है, रियल टाइम प्लान है ये हमारा। तो इसमें आएगा एक बड़ी सी टेबल होगी जिसमें होगा सीरियल नंबर, टीचिंग पॉइंट, जो भी आपको पढ़ाना है टॉपिक उसको आप यहाँ पे वन वर्ड या वन सेंटेंस में लिखेंगे। फिर आएगा प्यूपिल टीचर्स एक्टिविटी कि प्यूपिल टीचर इसको किस तरीके से पढ़ा रहा है वो यहाँ पे आएगा। फिर आएगा स्टूडेंट्स एक्टिविटी, स्टूडेंट क्या रेस्पॉन्स कर रहे हैं वो सब आएगा। टीचिंग मेथड में कौन सा मेथड आप यूज़ कर रहे हैं, डिस्कशन मेथड यूज़ कर रहे हैं, lecture method, demonstration method, lecture cum discussion method, ये सब। फिर आएगा इवैल्यूएशन जिसमें आप कोई क्वेश्चन बच्चों से पूछेंगे जो आपके टॉपिक से रिलेट करता हो। तो इसमें जैसे हमारा है first teaching point the food pipe and the stomach. तो इसको प्यूपिल टीचर कैसे पढ़ाएंगे? Pupil teacher will explain the function of food pipe and stomach in the digestive system by using the illustrations in the PowerPoint presentation. और स्टूडेंट एक्टिविटी में आएगा students watch the illustration and try to respond and varied responses about stomach, ये सब वहाँ पे आएगा।
टीचिंग मेथड में यहाँ पे टीचिंग मेथड है लेक्चर कम डिमॉन्स्ट्रेशन मेथड, साथ में डिमॉन्स्ट्रेशन भी कर रहे हैं और लेक्चर भी दे रहे हैं टीचर, कोई बात भी बता रहे हैं, स्टेटमेंट भी बता रहे हैं और डिमॉन्स्ट्रेट भी कर रहे हैं। और इवैल्यूएशन में आएगा role of H C L in stomach, ये बच्चों को बताना होगा। उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो हमारा सेकंड टीचिंग पॉइंट आ जाता है द स्मॉल इंटेस्टाइन। इसको लेके pupil teacher will show a pipe to student and a small box and then she will ask student how they will fit the pipe into it. तो इस तरह की कोई एक्टिविटी कराई एंड स्टूडेंट क्या है आंसर देंगे अकॉर्डिंग टू देयर एक्सपीरियंसेस। और यहाँ पे डिस्कशन मेथड यूज हो जाएगा और क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं what is function of villi, तो ये सब आएगा। देखिए कोई quiz आप करा रहे हैं, एक्टिविटी करा रहे हैं, तो इस तरीके से क्वेश्चन आपने क्या पूछे, why bile juice is stored in, फिर यहाँ पे ऑप्शंस है, ये नेक्स्ट प्रेजेंटेशन में आएगा हमारा और बच्चे इसका आंसर देंगे जो करेक्ट होगा। फिर सेकंड है the pointing teeth in the buccal cavity are called, तो ये सब इस तरीके से क्वेश्चन आप पूछेंगे। और यहाँ पे जो हमने डिस्कस किया था कि पीपल टीचर उसके बाद एक्टिविटी के बाद एक्सप्लेन करेंगे the concept of observation, absorption and assimilation. फिर थर्ड है लार्ज इंटेस्टाइन। लार्ज इंटेस्टाइन को पढ़ाना है तो pupil teacher will show a video on the process of digestion in humans and will explain the function of large intestine also. यहाँ पे क्या है, student watch the video and respond to the known facts. और यहाँ पे डिमॉन्स्ट्रेशन मेथड यूज होगा क्योंकि हमने यहाँ पे वीडियो का यूज किया है। और क्वेश्चन हो जाएगा what is the length of large intestine. आगे बात करें फिर आता है हमारा एक्टिविटी, कि हम एक्टिविटी करा रहे हैं उसमें quiz है। quiz के अंदर क्या है, pupil teacher will conduct a short quiz on digestive system of humans, क्योंकि हमने ये टॉपिक बच्चों को पढ़ा दिया पार्ट वन पार्ट टू के अंदर, अब quiz इस पे कर रहे हैं। तो स्टूडेंट क्या करेंगे, स्टूडेंट पार्टिसिपेट करेंगे quiz में और यहाँ पे एक्टिविटी मेथड का यूज़ होगा। और quiz जैसे मैंने आपको दिखाई थी quiz में इस तरीके के क्वेश्चंस होंगे, ये bile juice is stored in the pointing teeth in the buccal cavity are called, और ऑप्शंस होंगे। ये हो गया हमारा। उसके बाद आता है हमारा रिकैप्चुलेशन पार्ट, यानी कि अभी तक जितना भी हमने पढ़ा है उसका एक रिकैप लेना, उसको समराइज करना। तो एक क्वेश्चन की फॉर्म में हो सकता है या फिर आप किसी बच्चों को बोल सकते हो कि आप बताइए अभी तक हमने कितना पढ़ा, उसको एक शॉर्ट पैराग्राफ में समराइज किया जा सकता है। ये सब तो क्वेश्चन में आप इस तरीके से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, the bile juice is produced in, तो यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक से बच्चे इसका आंसर देंगे। सेकंड है हमारा the length of small intestine is, तो बच्चे इसकी लेंथ बताएंगे। आप चाहे तो यहाँ पे ऑप्शन दे सकते हैं, चाहे वन वर्ड आंसर क्वेश्चन पूछ सकते हैं इस तरीके से। फिर आता है लर्निंग एक्सटेंशन, यानी कि होमवर्क, जिसमें हम बच्चों को ऐसा कोई असाइनमेंट, कोई एक्टिविटी या कोई क्वेश्चन देते हैं जिससे उनकी लर्निंग एक्सटेंड हो आउटसाइड द क्लासरूम, और बच्चे उस क्वेश्चन को घर से करके लेके आए और क्लास में टीचर से चेक कराए। तो जैसे हमारा यहाँ पे लर्निंग एक्सटेंशन में क्वेश्चन दिया जा सकता है what are the steps of nutrition involve in animals. तो ये हुआ हमारा होमवर्क। उसके बाद आता है हमारा टीचर्स रिमार्क और फिर हमारा lesson plan कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको और वीडियोस देखनी है related to lesson plan, related to B Ed, De.led assignment, practical files, theories, तो आप चैनल पे जाके playlist में देख सकते हैं या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक्स है, आप वहाँ पे भी जाके देख सकते हैं। Thanks for watching.